कहते हैं किसी महीने की शुरुआत अच्छी हो तो पूरा महीना अच्छा जाता है, क्योंकि शुरुआत में ही कुछ यादगार यादें जुड़ जाती हैं, कुछ अच्छी-अच्छी यादें जुड़ जाती हैं। क्या यादें जुड़ेंगी इस महीने आपके जीवन में, हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। हम इस वीडियो में बात करेंगे आपकी पढ़ाई की, स्टूडेंट्स हैं, कुछ बड़े लोग जो है वो भी अगर कोई प्रोफेशनल कोर्स वगैरह करना चाहते हैं उसकी बात करेंगे, आपके वैवाहिक जीवन की बात करेंगे और सबसे इम्पोर्टेंट आपकी नौकरी, आपके व्यापार और बेरोजगारों की बात करेंगे, उनके जीवन में कब बाहर आएगी। हम उनकी भी बात करेंगे जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं, हम बच्चों की भी बात करेंगे, हम महिलाओं की भी बात करेंगे, कामकाजी महिलाएं या फिर घरेलू महिलाएं। प्रेम संबंध की भी बात करेंगे, देश विदेश की यात्रा की भी बात करेंगे और रोमांटिक पल जो पति पत्नी आपस में बिताते हैं उनमें कितनी मधुरता रहेगी उसकी भी बात करेंगे। तो आप सभी लोग चैनल से जुड़ जाइए और सब्सक्राइब करिए चैनल को और अपना प्यार दीजिए। तो चलिए शुभारंभ करते हैं आपकी राशि से, और ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी होंगे, सलाह भी होगी, तो पूरा वीडियो प्यार से देखिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। जय श्री राम लिखकर भगवान का नाम लेने से हमारा उद्धार होता है, तो सभी लोग जय श्री राम जरूर लिखेंगे और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं आपकी राशि की। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि की। मास आरंभ में कुंभ राशि वालों के लिए ग्रहों की जो चाल है वो इस प्रकार से: शनि कुंभ राशि के लग्न में बैठे हैं, शश नामक मंच महापुरुष योग बना रहे हैं। राहु मीन राशि के द्वितीय भाव में बैठे हैं, धन की वर्षा कर रहे हैं। बृहस्पति का मेष राशि में तृतीय भाव में बैठना आपके कम्युनिकेशन को अच्छा कर रहा है, भाई बहन से रिश्तों को अच्छा कर रहा है। चंद्रमा मिथुन राशि के पंचम भाव में होंगे तो फिर प्यार इश्क मोहब्बत की बातें चलेंगी, दिल से दिल जुड़ेंगे और उच्च शिक्षा के लिए भी आपको लाभ मिलेगा, विदेश से भी संबंध जुड़ेंगे। और केतु कन्या राशि के अष्टम भाव में होंगे, थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता होगी सेहत को लेकर। शुक्र तुला राशि के नवम भाव में होंगे तो जीवन में प्यार इश्क मोहब्बत होगा, लग्जरी आएगी, शानदार समय होगा। और मंगल वृश्चिक राशि के दशम भाव में होंगे तो समझ लीजिए आपके लिए चहु तरफ से पैसों की, धन की, सफलता की वर्षा होगी। बुध धनु राशि के ग्यारहवें भाव में होंगे, आप यकीन नहीं मानेंगे, ये सप्ताह आपके लिए आकाश पताल धरती हर तरफ से सफलता के फूल बरसाने वाला होगा। और चंद्रमा आपको समय समय पर स्थान परिवर्तन करके आशीर्वाद देते रहेंगे। घर में किसी मेहमान के का आने का आगमन हो सकता है, आप उसका स्वागत करिए, सत्कार करिए। ये मेहमान जीवन साथी के रूप में भी हो सकता है, ये मेहमान संतान के रूप में भी हो सकता है, या कोई और रिश्तेदार वगैरह आपके घर आ जाए। स्वास्थ्य बहुत बढ़िया हो जाएगा। दो और तीन तारीख को किसी मित्र या रिश्तेदार से संबंधित शुभ समाचार मिल सकता है। नए कामों को करने के लिए आपको भाग दौड़ या धूप दौड़ या जो भी भाग दौड़ होती है वो कम करनी पड़ेगी। बैठे बिठाए काम बन जाएंगे। कोर्ट कचहरी, लड़ाई झगड़े, वाद विवाद, गिले शिकवे दूर होते हुए नजर आ रहे हैं। आपसी समझौते से प्यार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। 4 से 6 दिसंबर के मध्य व्यापार और कारोबार में कुछ खास और बड़े ठोस निर्णय लेकर आप बड़े व्यापारी बन सकते हैं, जिसका लाभ आज भी मिलेगा, कल भी मिलेगा और आने वाली आपकी पीढ़ियों को भी मिलेगा। आप एक बिल्डिंग खड़ी कर देंगे, एक व्यापार खड़ा कर देंगे जिसको आपकी पीढ़ियां दर पीढ़ियां खाती रहेंगी, उससे लाभ खाती रहेंगी। कार्यों में लापरवाही कोताही ना बरतें, क्योंकि सफलता कई बार लापरवाही को भी जन्म देती है, तो लापरवाही से बचना होगा, अन्यथा कुछ खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। 6 तारीख को की शाम से लेकर 7 तारीख के मध्य कोई शत्रु आपसे साजिश कर सकता है, षड्यंत्र का शिकार हो सकते हैं। स्वास्थ्य में भी दिक्कत परेशानियां चलती रहेंगी, बनते कामों में विघ्न आ सकता है। बीते हफ्ते के मुकाबले यह सप्ताह कुंभ राशि वालों के लिए बहुत ज़्यादा शुभ साबित होगा। सोचे हुए काम समय पर पूरे हो जाएंगे। सप्ताह की शुरुआत में ही आपके काम जो है बनते चले जाएंगे, लोगों का सहयोग मिलता चला जाएगा, लोगों का समर्थन मिलेगा। कार्य क्षेत्र में सीनियर आप पर मेहरबान रहेंगे। सप्ताह की शुरुआत में कामकाज के सिलसिले में अचानक से लंबी या छोटी दूरी की यात्रा होने के योग बनेंगे, जो कि यात्राएं पैसा बरसाएंगी। यात्रा सुखद और लाभप्रद होगी। आप बीते हुए कुछ समय से किसी रोग से परेशान थे या कोई दिमाग में टेंशन थी या दिल में कोई दर्द था, वो अब सब खत्म हो जाएगा। आपके दिल दिमाग से परेशानियों का बोझ उतर जाएगा। किसी प्रभावशील व्यक्ति की मदद से आप शत्रुओं पर नकेल कर देंगे, आप विरोधियों पर विजय प्राप्त कर लेंगे। आप हर तरीके के वाद विवाद से मुक्त होकर खुशी भरी जिंदगी जिएंगे। आपके चेहरे पर मुस्कुराहट देखने को मिलेगी। शनिदेव का लग्न में बैठना आपके बहुत सारे कामों को बना रहा है और देव क्या कहते हैं, देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद आपको मिल रहा है। कम्युनिकेशन आपकी अच्छी होगी। बुध आपके काम में विस्तार करते चले जाएंगे, आपकी वाणी से आप पैसा बनाते चले जाएंगे। और राहु यहाँ पर ये कहते हैं कि अगर आप मीठी वाणी बोलते हैं तो अपनी मीठी वाणी से लोगों को अपना दीवाना बना लेंगे, अपनी मीठी मीठी बातें करके लोगों से अपना काम निकलवा लेंगे और बन जाएंगे राजा। या क्योंकि राहु सेकंड हाउस में बैठकर बहुत पैसा देते हैं। आप लोगों के दिमाग से खेलना सीख जाएंगे, आपको क्या बात कब करनी है, आप चालाक और चतुर बन जाएंगे। यही है राहु का खेल। राहु के खेल में जो फंसा वो फंस गया और राहु को जो समझ गया उसने दुनिया को अपना दीवाना बना लिया। तो राहु को समझ जाइए, बहुत मज़ा आने वाला है। सप्ताह के मध्य में आपको अचानक से कहीं धन मिल सकता है, आपकी कोई पुरानी चीज़ों से आपको पैसा मिल सकता है, किसी पुरानी योजना में निवेश किया था अचानक से उस पर लाभ हो सकता है, गड़ा धन मिल सकता है, फंसा हुआ पैसा मिल सकता है, कुछ भी मिल सकता है, बस लाभ होगा, कैसे भी होगा होगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए अतिरिक्त आय के साधन बनेंगे। आप कोई अपना नया बिजनेस शुरू कर सकते हैं या कुछ और कर सकते हैं, शेयर मार्केट से इधर उधर से पैसा कमा सकते हैं। व्यवसाय से जुड़े लोगों को उनकी जो फंसे हुए पैसे मिल जाएंगे, बचा हुआ माल भी बिक जाएगा। जिस चीज़ में हाथ लगाएंगे उसमें अच्छा खासा लाभ होगा। कुल मिलाकर आय के साधनों में निरंतर वृद्धि हो रही है। आपके सामने कोई प्रेम का इजहार भी कर सकता है। आप इस सप्ताह में अपने प्रयास करेंगे तो आपकी प्यार मोहब्बत की बातें भी बन जाएंगी, जिससे लड़ाइयाँ थी उनसे भी मोहब्बत हो जाएगी, आपसी प्रेम संबंध बहुत होगा, वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा होगा, वैवाहिक जीवन सुखमय होगा, संतान संबंधी कोई चिंता दूर हो जाएगी, सुकून महसूस करेंगे इस पूरे सप्ताह में। हनुमान जी की कृपा आप पर बरस रही है। सुंदरकांड का पाठ करिए, शनिवार के दिन पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाइए। यकीन मानिए यही तो आपके अच्छे दिनों की शुरुआत थी जो अब हो चुकी है दिसंबर से। अब पीछे मुड़कर नहीं देखना पड़ेगा कुंभ राशि वालों को, आपके मज़े के दिन आ चुके हैं। बहुत बढ़िया समय है। अगर आपकी जन्म कुंडली में सब कुछ अच्छा है तो यकीन मानिए भगवान हर तरफ से आपको खुशियां ही खुशियां दे रहे हैं। तो भगवान के मंदिर जाइए, उनको प्रणाम करिए और हनुमान जी की पूजा करिए, सभी कष्ट हर लेंगे। बहुत ही सुंदर लाइनें हैं हनुमान चालीसा में, जो ये पढ़े हनुमान चालीसा होए सिद्ध साक्षी गौरीसा, तो यानी कि आपको भगवान शंकर का भी आशीर्वाद मिल जाएगा, सब कुछ सिद्ध हो जाएगा जो आप चाहते हैं। हनुमान चालीसा पढ़ने से आपको वो मिल जाएगा जो आपको चाहिए। बहुत ही अद्भुत समय है, इसका लाभ उठाइए। लेकिन फिर कहूँगा साढ़े साती का भी प्रभाव है। जिन भी लोगों की जन्म कुंडली में सितारे कमज़ोर हैं वो अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं, नहीं तो इस अच्छे समय से आप वंचित रह सकते हैं। तो दिए गए नंबर पर संपर्क करिए, अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखिएगा, क्योंकि जो जय श्री राम लिखेगा राम जी की कृपा उस पर बरसेगी और जिस पर राम की कृपा है उस पर हनुमान की कृपा होना अनिवार्य है, क्योंकि राम जी के साथ साथ हनुमान जी चलते हैं। तो इन दोनों की जोड़ी आपके जीवन में आपको सभी सफलताओं को दिला देगी। तो जय श्री राम जरूर लिखिए, हनुमान जी की उपासना करिए, पीपल के वृक्ष की सेवा करिए और अपनी कुंडली की जांच कराइए और आगे बढ़ जाइए। पीछे मुड़कर देखने की जरूरत नहीं है। पीछे मुड़कर सिर्फ वही देखेंगे जिनके सितारे कमजोर होंगे, जिनकी जन्म कुंडली कमजोर होगी और जो कर्म नहीं करेंगे या जो आलसी होंगे, जो सिर्फ बातें बनाएंगे, वही पीछे रह जाएंगे। बाकी कर्मशील व्यक्ति आगे बढ़ जाएगा, इस बात की गारंटी है। तो आप भी अपनी जन्म कुंडली की जांच कराने के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हो। जय श्री राम लिखना ना भूलें और Like जरूर करिएगा, क्योंकि ये Like मेरी तरफ नहीं जाएगा, आपका एक Like ईश्वर की तरफ जाएगा, क्योंकि ईश्वर का आशीर्वाद आपको मिलने वाला है इस सप्ताह में। नमस्कार।